श्री शिवाय नमस्तुब्यम राधे राधे सभी को आज के वीडियो में आप जानेंगे कि तुलसी के पौधे का कार्थिक मास में क्या महत्व है और क्यों लगाना चाहिए तुलसी का पौधा घर में खास कर जब तुलसी जी कि ये ऐसी सुखी हुई लकड़ी आपके पास हो तो इसका किस तरीके से आप इस्तेमाल करके इस सुखी हुई लकड़ी से 100 गुना फाइदा ले सकते हैं ये आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ये जानकारी मैं कहीं से पढ़कर आपको दे रही हूँ आप क्रॉस चेक कर सकते हैं सर्च कर सकते हैं लेकिन जानकारी 100% प्यूर है सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ये सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ये बातें आ प्रश्णाना वर्थ है। आप सबको ये तो पता है कि तुलसी के पौधे को पवित्र माना जाता है और वास्तु शास्त्र के मुताबिक जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहाँ साकरात्मक उर्जा का संचार होता है। तरीके से इस्तमाल भी कर सकते हैं। उपाय नंबर वन ये है कि सुखी तुलसी की छोटी छोटी साथ लकडियां आप इकठा कर लें। इसके बाद इन लकडियों को आप किसी कच्चे सूत से बान दीजे और इन्हें घी में अच्छे से पोर कर दीजे दुबो दीजे और फिर दीपक की तरह जलाईए और भगवान विश्नु के सामने रखे जैसे हम दीपक जलाते हैं ठीक उसी तरीके से आपको करना है। इससे वह अतिप्रसन होते हैं और इस उपाय को एका दशी या फिर किसी भी मन्त के कृष्ण पक्ष या शुक्ल पक्ष की त्रेयों दशी तुलसी की साथ लकडियों को एक साथ यानि जैसे आप देख रहे हैं छोटी-छोटी लकडियों को एक साथ आप बान लिजे कच्चे सूते से या फिर सफेद धागे से इसके बाद सपताह में एक बार इन्हें गंगाजल में डूबोल दें थोड़ी दिर छोड़ दें फिर पूरे घर में उस गंगाजल का छिड़काओ कर दें ऐसा करने से नाकरात्म कुर्जा समाप्त हो जाएगी और घर में खुशहाली बनी रहेगी ये उपाय उन लोगों के लिए भी बहुत फायदे मंद है जो थोड़े जादा सोचते हैं डिप्रेशन का शिकार हैं जिनके घर म अस्थान पर ऐसा करने से मा लक्षमी अती प्रसंद होती हैं इसके साथ ही पैसो की तंगी भी दूर होती है तो तुलसी के ये उपाये बहुत सोच समझ कर कार्थिक मास में मैं आपको बता रही हूँ जरूर कीजिए इस उपाये को और यदि थोड़ा भी आपको फायदा मह बांध करके प्रवेश द्वार के पास टांग दे ऐसा करने से मा लक्षमी के साथ भगवान विश्नु की असीम किरपा आपको मिलती है और घर में सकरात्मक उर्जा प्रवेश करती है अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह दोश है तो एक लाल कपड़े में थोड़ी सी सू चलिए ये तो हो गई उपायों की बात अब दूसरी चीज़ यह है कि तुलसी जी को घर में क्यों लगाना चाहिए और ये क्वेश्चन तो बहुत लोगों के माइंड में आने भी वाला है तुलसी का जो पौधा है वो एंटी इंफ्लमेंटरी गुण होता है उनमें जो वा मैं अलग प्लांट दिखा रही हूं मैं तुलसी के बारे में ही बात कर रही हूं जो तुलसी जी की जो पत्तियां है उन्हें बॉयल करके ये उनका काढ़ा आप पीते हैं तो आपको कफ में बहुत आराम मिलता है आपके बोड़ी को एनरजी मिलती है या और भी उसके बहु होता है यानि कि तुलसी के पत्तो को यदि आप मूह में रखते हैं तो उससे बहुत सारी मूह के अंदर की प्रॉब्लम सॉल्व होती है और मूह के छाले भी ठीक होते हैं यदि आप तुलसी जी का काढ़ा पीते हैं या फिर तुलसी के पत्तो को मूह में रखते हैं तुलस तुलसी की जो पत्तियां है ये विटमिन के का एक बहुत ही बढ़ियां सोर्स है तो विटमिन के एक आवश्यक वसा में घुलनशील विटामिन है जो हड्डियों के स्वास्त और आपके हड्ड के स्वास्त के लिए बहुत ही महत्यपूर्ण भूमिका निभाता है इसलिए भी तुलसी के पत्तों का आप सेवन कर सकते हैं और अपने घर में तो ज़रूर लगाईए तुलसी का पौधा जिस जगह पे लगा होता है वहाँ पर oxygen level maintain होता है तुलसी में 24 गंटे में से 17-18 गंटे oxygen रिलीज करने की शमता होती है तो इसलिए भी तुलसी के पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा घर में लगाना चाहिए पुराने जमाने में आंगन के 20 तुलसी जी लगाई जाती थी घर के दरवाजे पर भी आप लगा सकते हैं बस एक ही चीज़ का ध्यान रखेंगे कि तुलसी को कभी भी जमीन में नहीं लगाना चाहिए कई तरीके के दोशोत्पन होते हैं आप गमले में लगाईए जहां तक दिशाओं का यदि आप चाहते हैं जानना कि कौन सी दिशा होती है तुलसी जी के लिए तो मैं समझती हूँ कि यदि कोई धूप वाला पौधा है तो उसे आप यदि धूप के तरफ रखेंगे तो वही दिशा उसके लिए सही है क्योंकि पौधा स्वस्त रहेगा मुर्जाएगा नहीं तो तुलसी जी को आप ऐसे जगह पे लगाईए जहां पर सनलाइट बहुत जरूरी है अभी जैसे ही सर्दियां शुरू होंगी तुलसी में प्रॉबलम भी स्टार्ट हो जाएगी तो इसके लिए एक complete वीडियो मेरे evergreen वाले चैनल पर मैंने share किया है playlist आपको मिल जाएगा description box में आप देख सकते हैं कि तुलसी को हरा भरा कैसे रखना है सर्दियों में तुलसी जी को धूप वाले जगब पर रखे सर्दियों में पानी कम दीजे और report करना है तो अब फैब में कीजे तुलसी के पौधे को अभी आप 20-20 रुपे के आसानी से नरसरी से खरीद करके लगा सकते हैं सर्दि खासी में भी तुलसी जी के पत्तों का काड़ा बना कर जरूर पिए मुझे उमीद है ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी वीडियो को प्लीज आप लोग सब्सक्राइब भी कर दिया करें क्योंकि सब्सक्राइबर तो बढ़नी रहें व्यूज बहुत ज्यादा आती हैं धन्यवाद